Hey guys welcome to our channel. तो दोस्तों आज सुबह ना एक वीडियो अपलोड किया था जिसको अगर अभी तक नहीं देखा है, शायद से आप लोगों ने नहीं देखा होगा क्योंकि सुबह के टाइम पे ना मेरा जो ऑडियंस होता है ज़्यादा एक्टिव नहीं रहता है, तो इसीलिए ऊपर आई बटन में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा। उस वाली वीडियो के अंदर मैंने वन प्लस नाइन आर टी के बारे में कंप्लीट डिटेल स्पेसिफिकेशन और साथ में Launch Date कंफर्म बता के रखा है, चाहे तो आप देख सकते हो। और दोस्तों साथ ही साथ आज इस वीडियो के अंदर हम बातें करेंगे Realme 9 सीरीज़ के बारे में। आप सभी को पता है कि Realme 9 सीरीज़ लॉन्च होने वाला था अक्टूबर के अंदर। माधव सेठ ने इस चीज़ को कंफर्म कर दिया है कि अक्टूबर के अंदर लॉन्च नहीं होगा Realme 9 सीरीज़, क्योंकि चिपसेट शॉर्टेज के वजह से अब की बार जो है Realme 9 सीरीज़ को लॉन्च नहीं किया गया है। लेकिन 2022 के अंदर हम लोगों को Realme 9 सीरीज़ लॉन्च होते हुए देखने को मिल जाएगा। कंफर्म है, जैन या तो फिर फरवरी के अंदर हम लोगों को Realme 9 सीरीज़ डेफिनेटली देखने को मिल जाएगा। सो, अगर अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe ज़रूर से कर देना। इस वाली वीडियो के अंदर आप लोगों को काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन मिलेगा Realme 9 सीरीज़ के रिगार्डिंग, बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन निकल के आ चुका है। और साथ ही साथ एक लाइक भी कर देना ताकि मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिल पाए ऐसे ही वीडियो हर रोज़ बनाने के लिए। आपकी एक लाइक से ना काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है मुझे हर रोज़ ऐसे ही वीडियो बनाने के लिए। So let's get into this video. तो दोस्तों Realme 9 सीरीज़ को लेकर ना मार्केट के अंदर काफ़ी ज़्यादा हाइप क्रिएट होकर रखा है और हम लोगों के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेशन है स्मार्टफोन के लिए। दोस्तों यहाँ पे हम लोगों को जो कुछ Realme 8 सीरीज़ के अंदर नहीं प्रोवाइड किया गया था ना, उन सभी चीज़ों को फुलफिल करके एक बेटर और ट्रू अपग्रेड स्मार्टफोन हम लोगों को Realme की तरफ से Realme 9 सीरीज़ देखने को मिल जाएगा। लेकिन इस फ़ोन के लिए थोड़ा इंतज़ार करना ही होगा। ये थोड़ा सा बुरा लगा मुझे भी और आप लोगों को भी कि 2022 तक हम लोगों को Realme 9 सीरीज़ के लिए इंतज़ार करना होगा। चलिए दोस्तों बातें कर लेते हैं Realme 9 सीरीज़ के बारे में, एकदम जो कुछ लेटेस्ट निकल के आ चुका है। सबसे पहले हम बातें कर लेते हैं इस फ़ोन की प्रोसेसर के बारे में। तो गाइस यहाँ पे स्नैपड्रैगन की तरफ से 780G का 5G चिपसेट हम लोगों को Realme 9 सीरीज़ के अंदर जो 9 Pro वाला वेरिएंट होगा ना देखने को मिल जाएगा स्नैपड्रैगन 780G के साथ। और जो Realme 9 होगा ना बेस मॉडल स्टार्ट, इसके अंदर हम लोगों को मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 900 सीरीज़ का चिपसेट दिखने को मिल जाएगा। दोनों चिपसेट ही कैपेबल है 5G कनेक्टिविटी सपोर्ट करने के लिए। साथ ही साथ यहाँ पे डिस्प्ले हम लोगों को अब की बार जो है 120 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट के साथ देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे हम लोगों को सुपर एमोलेड पैनल दिखने को मिल जाएगा और एच डी आर टेन प्लस का सपोर्ट वगैरह देखने को मिल जाएगा। फ्रंट फेसिंग कैमरा सिंगल होने वाला है पंच होल कटआउट के साथ। साथ ही साथ यहाँ पे बैक एंड फ्रंट दोस्तों काफ़ी स्ट्रॉन्ग चांस है कि अब की बार हम लोगों को जो है ग्लास फिनिश के साथ देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों साथ ही साथ यहाँ पे कोडैक की तरफ से हम लोगों को 108 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी शूटर देखने को मिल सकता है। कोडैक ब्रांडिंग के साथ अब की बार जो है Realme 9 सीरीज़ के अंदर प्रो वेरिएंट में हम लोगों को 108 मेगापिक्सल का सेंसर प्रोवाइड किया जाएगा। लेकिन कुछ रूमर्स के अकॉर्डिंग कहा जा रहा है कि सोनी की तरफ से भी हम लोगों को जो है सेंसर देखने को मिल सकता है। इस चीज़ के बारे में आप लोगों को क्या लगता है नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर से बताना। मुझे यहाँ तक लगता है एंड लीक्स एंड रूमर्स जो कुछ निकल के आया था प्रीवियसली एंड जो लेटेस्ट निकल के आ रहा है सब कुछ के अकॉर्डिंग देखा जाए तो कोडैक ब्रांडिंग के साथ ही आने वाला है 108 मेगापिक्सल का कैमरा Realme 9 सीरीज़ के अंदर। बाकी अल्ट्रा वाइड, टेलीफोटो, डेप्थ वगैरह हम लोगों को जो है देखने को मिल जाएगा। And front facing camera 32 megapixel तक हो सकता है। और साथ ही साथ यहाँ पे बैटरी जो है ना स्टार्टिंग बेस वेरिएंट के अंदर हम लोगों को देखने को मिल जाएगा 4500 mAh का battery, 33 watt fast charging. And दोस्तों यहाँ पे जो प्रो वाला वेरिएंट होगा इसके अंदर हम लोगों को 5000 mAh का बैटरी देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ यहाँ पे 65 वाट सुपर डार्ट चार्जिंग के साथ आप लोगों को out of the box super dart charger जो है देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे एंड्रॉयड 12 होने वाला है and Realme user interface 2.0 के साथ देखने को मिल जाएगा आउट ऑफ द बॉक्स. और दोस्तों यहाँ पे हम लोगों को जो है dual stereo speaker, dual SIM plus memory card का support, USB type C port, 3.5 mm audio jack, हर टाइप का नेसेसरी सेंसर हम लोगों को जो है Realme 9 सीरीज़ के अंदर देखने को मिल जाएगा। काफ़ी बेहतरीन स्मार्टफोन होने वाला है, लेकिन थोड़ा सा इंतज़ार करना होगा इस फ़ोन के लिए। बाकी दोस्तों Launch Date तो यहाँ पे कंफर्म नहीं हुआ है, लेकिन जैन या तो फिर फरवरी के अंदर हम लोगों को जो है देखने को मिल जाएगा। प्राइसिंग दोस्तों कहा जा रहा है कि अप्रॉक्सीमेटली अंडर 25,000 के अंदर जो है प्रो वाला वेरिएंट देखने को मिल जाएगा। एंड जो स्टार्टिंग बेस वेरिएंट होगा ना 18 से लेकर 19,000 के आसपास में लॉन्च होगा इंडिया में। बाकी आप लोगों को क्या लगता है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से मुझे बताना। सो आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे मिलता हूँ किसी नेक्स्ट और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों एंड टेक केयर।